नमस्कार, spn9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने सांसद danish ali को पार्टी से निलंबित कर दिया। निलंबित करने के बाद danish ali का बयान भी सामने आता है। इसी के साथ साथ अटकलों का बाजार भी शुरू हो जाता है। आपको बता दें कि danish ali दूसरी पार्टियों के साथ नजदीकियां बढ़ा रहे हैं, इस बात के भी संकेत मिल रहे हैं, जिसमें कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी सबसे आगे नजर आ रही है। क्योंकि akhilesh yadav की बात करें, dimple yadav की बात करें तो वो अपना समर्थन danish ali को देते हुए नजर आए थे। danish ali को लेकर dimple yadav ने तो ये भी कह दिया था कि वो तो उनके भाई समान है। akhilesh yadav ने ये कहा था कि उन पर जो अभद्र भाषा का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी करती हुई नजर आई है, ये सरासर गलत है और ramesh bidhuri को बर्खास्त किया जाना चाहिए। अब इसी मुद्दे को लेकर देखा जाए तो बसपा सुप्रीमो मायावती ने यहाँ पर यह कहते हुए उन्हें सस्पेंड किया है कि कई बार उनको चेतावनी दी गई थी कि आप पार्टी का अपमान नहीं करेंगे, पार्टी की नीतियों के खिलाफ नहीं जाएंगे, पार्टी को लेकर कोई भी उजागर नहीं करेंगे, लेकिन danish ali यहाँ पर अपनी ही पार्टी के खिलाफ तमाम नीतियों का इस्तेमाल करते हुए नजर आए, जिसके बाद ये देखा गया कि बसपा सुप्रीमो ने अचानक यहाँ पर फैसला ले लिया और यहाँ पर danish ali को सस्पेंड कर दिया। इसकी वजह ये भी बताई जा रही है कि यहाँ पर danish ali जो हैं, आ, आ, जिस तरीके से यहाँ पर मायावती के करीबी माने जाते थे, वो यहाँ पर बसपा में शामिल होने के लिए किसी का सहारा लेकर आए थे। किसी का सहारा लेकर जब वो आए तो मजबूरन मायावती को उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करना पड़ा और शामिल करने के बाद अमरोहा की सीट से उन्हें यहाँ पर उतारा गया। अब ऐसे में वो बसपा सुप्रीमो मायावती से कई सालों से जुड़े हुए हैं, लेकिन मायावती उनसे नाखुश कई साल पहले से नजर आ रही है, जिसका नतीजा इस बार देखा गया कि मायावती ने उन्हें सस्पेंड कर दिया। अब देखना होगा कि akhilesh yadav क्या danish ali से मुलाकात करते हुए नजर आएंगे।